हेलो फ्रेंड्स, वेरी गुड आफ्टेनून, कैसे हैं आप सब, होप आप सब अच्छे होंगे जैसा कि आप जान रहे हैं, यह हमारा बिजनस फाइनेंस की सीरीज चल रही है जिसमें आज हम अपना नेक्स टॉपिक पढ़ेंगे, शेयर्स, ठीक है तो शेयर्स टॉपिक स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक छोटी सी इन्फोर्मेशन देना चाहूंगी कि अगर आपको इस सब्जेक्ट या किसी भी सब्जेक्ट के नोट्स पर्चेस करने हो तो आप मेरा डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर सकते है तो आएए चलिए स्टार्ट किरते हैं अपना टॉपिक शेयर्स शेयर्स इस स्मॉलेस्ट यूनिट इन विच ओनर कैपिटल ऑफ दे कंपनी इस डिवाइडेड ठीक है शेयर्स जो ओनर्स कैपिटल होती है ठीक है मतलब एक करोड रुपय कंपनी को चाहिए तो शेयर्स उसका सबसे स्मॉलर पार्ट होता है ठीक है मतलब उस पूरे एक करोड को हम एक छोटे छोटे टुकडों में बाट देते हैं उसी एक टुकड़ी को हम लोग शेयर्स का नाम देते हैं ठीक है sum of money of the purpose of liability and interest a share may also be defined as a unit of measure of shareholders in the company share क्या होता है company share holders के interest को दिखाता है उनके परस मतलब वो जितने shares खर दे उस total उनके amount को दिखाता है कि वो कितने के owner है और उनके जब हमें कितने percent के उनकी भागेदारी है company में अगर यह निकालना होता है तो हम उनके total shares के amount को क्या करते है plus करते है ठीक है तो shares आप लोग समझगे अगर एक company को एक करोड की requirement है तो वो एक हजार में उसे एक करोड को बाट दिया तो अगर एक हजार का एक share मैंने खरदा है अगर एक हजार के 20 share मैंने खरदे है ताइपस of shares हम अपने नेक्स वीडियो में पढ़ेंगे क्योंकि वो काफी लेंदी है उसके marids, remarids, features हमें सब पढ़ने होंगे तो I hope आपको इस वीडियो समझ में आया अगर फिर भी आपको कहीं भी कोई भी दिक्कत है तो आप मुझे comment section में comment करके पूछ सकते है Thank you very much for watching my video and do like, subscribe and share my channel आपको इस subject या किसी भी subject के notes purchase करने हो तो आप मेरा description box चेक कर सकते है Thank you